Hello everyone, welcome to YesAcademy. आज इस वीडियो में madhya pradesh gk में शासन प्रणाली एवं पंचायती राज्य के बारे में जानेंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोग इस वीडियो को जरूर पूरा देखिए। इस वीडियो में टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप लोग बिना देर की इसको वीडियो को जरूर देखिए। यह वीडियो हर एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। आप लोग साथ साथ कमेंट करके आंसर देते जाइए, इससे पता चलेगा आप लोगों से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। आप लोगों का एक प्रकार का टेस्ट हो जाएगा। हर क्वेश्चन में आप लोगों को पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा आंसर देने के लिए। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, madhya pradesh के गठन के समय कुल कितने जिलों की संख्या कितनी थी? जब madhya pradesh का गठन हुआ था, यहाँ पे गठन नहीं पुनर्गठन होगा, आप लोग को याद रखना है। जब madhya pradesh का पुनर्गठन हुआ था तब madhya pradesh में कुल जिलों की संख्या कितनी थी? बयालीस, तिरालीस, चौवालीस या छियालीस। madhya pradesh का पुनर्गठन कब किया गया था? सन दो हज़ार में, आप लोग को याद रखना है, जब छत्तीसगढ़ अलग हुआ था। तो टोटल जिलों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा, तिरालीस थी। कितनी थी? फोर्टी थ्री, आप लोग को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, madhya pradesh में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ सतहत्तर में, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान के कोटा जिले की किस तहसील को madhya pradesh में सम्मिलित किया गया था? नीमच, सिरोंज, मंदसौर या सिवनी को? ये सम्मिलित किया गया था ऑप्शन बी सिरोंज को। किसको सम्मिलित किया गया था? सिरोंज तहसील को madhya pradesh में सम्मिलित किया गया था। ऑप्शन बी आप लोगों का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, मंडला को विभाजित करने करके कौन सा नया जिला बनाया गया था? अनूपपुर, सिवनी, डिंडोरी या बालाघाट? तो इस क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डिंडोरी को बालाघाट से विभाजित करके नया जिला बनाया गया था, आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पांच है, madhya pradesh में वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इंदौर में। madhya pradesh वित्त निगम का मुख्यालय इंदौर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, madhya pradesh में ग्राम पंचायतों की संख्या कितनी है टोटल?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तेईस हजार नौ सौ बाईस। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंडों के साथ कि आपके फ्रेंड भी इस चैनल से जुड़ सकें, अपनी एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सकें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सॉरी सात, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ के विभाजित के पूर्व राज्य में कितने जिले थे? जब छत्तीसगढ़ का विभाजन नहीं होता उसके पूर्व कितने जिले थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सिक्सटी वन। क्या होगा? ऑप्शन सी आप लोगों का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मध्य प्रदेश का नामकरण किसने किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये vyapam एग्जाम में बहुत बार एग्जाम क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा मध्य प्रदेश का नामकरण किया गया था। ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, मध्य प्रदेश में खुली जेल कहाँ स्थित है? अशोकनगर, गुना, छिंदवाड़ा या छतरपुर? इसका राइट आंसर होगा अशोकनगर। ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, मध्य प्रदेश की राजकीय पशु कौन सा है? कौन सा है? बारहसिंगा है, आप लोग को याद रखना। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, मध्य प्रदेश में निर्वाचन आयोग कब बना? ये बना था ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरानवे में। कब बना था? उन्नीस सौ चौरानवे में। आप लोग का था ना, ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मध्य प्रदेश में दो हज़ार तीन में गठित जिलों के शामिल हैं। दो हज़ार तीन में कौन सा जिला गठन किया गया था? ये गठन किया गया था ऑप्शन डी बुरहानपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मध्य प्रदेश राज्य वेतन आयोग का गठन कब किया गया? ये किया गया था फरवरी दो हज़ार आठ में इसका गठन किया गया था, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मध्य प्रदेश राज्य है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, आप लोग को आंसर देने में ज़्यादा टाइम लगेगा तो वीडियो को रोक लीजिए, फिर उसका आंसर दीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़िए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी भू आवेष्टित राज्य है, यानी चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ राज्य मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मध्य प्रदेश में ग्राम न्यायालयों की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक को, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सोलह, मध्य प्रदेश police थानों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्यारह सौ सत्रह। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में कौन सी समिति जिलों के पुनर्गठन से संबंधित है? कौन सी समिति सम्मिलित है? ये सम्मिलित है ऑप्शन सी ए और बी दोनों।
अगला है क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से किस शहर में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय का खंडपीठ नहीं है? आप लोगों से पूछा गया है, ये नहीं है भोपाल में। ऑप्शन बी आप लोगों का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option B. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर होगा मध्य प्रदेश शासन में अपनी प्रथम खनिज नीति कब किस वर्ष घोषित की गई थी? एक घोषित की गई थी ऑप्शन बी उन्नीस सौ पंचानवे में। कब की गई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? कौन थे? पट्टाभी सीतारामैया, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मध्य प्रदेश की सीमा छूने वाले राज्य की संख्या कितनी है? ये है ऑप्शन ए पांच। क्या है? पांच। चलिए उन पांच राज्यों का नाम आप लोग कमेंट करके बताइए। वह पांच पांच कौन से राज्य हैं उनका नाम आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप कौन कौन से राज्य हैं जो मध्य प्रदेश को टच करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? ये है दो सौ तीस, आप लोग को याद रखना, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा, दो सौ बत्तीस आप लोग को नहीं लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वर्तमान में मध्य प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? कितने हैं? ये है फिफ्टी टू, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, वर्तमान में मध्य प्रदेश की राज्यपाल राज्यसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो है ये है ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वर्तमान में मध्य प्रदेश कुल कितने नगर निगम हैं? ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए है, इसका आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, नहीं बनता है तो आप लोगों को इसका आंसर नेक्स्ट वीडियो में बता दिया जाएगा। चलिए देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं। तो ये रही आज की वीडियो टोटल 25 क्वेश्चन। 25 क्वेश्चन में से आप लोग से कितने क्वेश्चन बने आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। यह वीडियो आप लोग कैसे लगी ये भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं चैनल को आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के नई वीडियो पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।